Friends, you most welcome in Edubiz Academy. और आज हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो है हिस्टोरिकल फैक्ट। और वो हिस्टोरिकल फैक्ट क्या है कि हमारे देश में 99% लोग ये नहीं जानते हैं कि हमारे देश के इतने सारे नाम क्यों हैं और ये सारे नाम कैसे पड़े और कानूनी रूप से हमारे देश का नाम क्या है। तो आज वो चीज़ आप बिल्कुल बेहतर ढंग से जान जाएंगे। और आइए देखते हैं कि कैसे हमारे देश का नाम किस किस पीरियड में क्या पड़ा। ठीक है, तो सबसे पहले जो हमारे देश का नाम था वो था द्रविडियन। ठीक, और इस देश में रहने वाले जो स्टार्टिंग में जब दुनिया में लोग पैदा हुए तो उस टाइम पे इस लैंड पे जो रहने वाले लोग थे वो जो निग्रो होते हैं अफ्रीका में, उन्हीं की एक सब कैटेगरी थी जिसको निग्रेटो कहा जाता है, वही लोग यहाँ रहने वाले थे। आज जिनको हम साउथ इंडियन या एस सी एस टी जो भी कह लें, वही लोग थे। ठीक है, और उन वो यहाँ रहते थे तो उनके रहने की वजह से क्या नाम पड़ा इस देश का, द्रविड़ या द्रविडियन। ठीक, दूसरा नाम एंशिएंट पीरियड में हमारे देश का था आर्यवर्ता। और आर्यवर्ता क्यों नाम पड़ा? क्योंकि एक सेंट्रल एशिया की जो कबीलाई समाज था वो माइग्रेट करके आया नॉर्थ इंडिया में और यहाँ पे बस गया इंडस रिवर के आसपास। ठीक है, तो ये आर्य थे और इन्हीं आर्य के नाम पे हमारे देश का नाम क्या पड़ा, आर्यवर्ता पड़ा। ठीक, और तीसरा नाम है जो हमारे देश का वो है भारत। और भारत नाम कैसे पड़ा? तो इन्हीं आर्यंस में एक किंग थे जिनका नाम था भरत, और इसके अलावा भगवान राम के जो भाई थे उनका भी नाम भरत था। लेकिन अभी तक ये प्रूव नहीं हो सका है कि इन दोनों में से किसके नाम पे भारत नाम पड़ा, बट ये कंफर्म है कि इन्हीं दोनों लोगों में से किसी एक के नाम पे हमारे देश का नाम भारत पड़ा। तो ये तीनों नाम हमारे देश के सबसे पुराने नाम हैं। ठीक है, आप ये समझ गए। अब आइए देखते हैं कि हमारे देश का नाम इंडिया कैसे पड़ा। ठीक, तो हमारे देश पे जब रोमन आए यूरोप से, तो उन्होंने, आप देखेंगे नॉर्थ इंडिया में, अभी तो फिलहाल ये रिवर पाकिस्तान में है, इंडस रिवर, जिसको हिंदी में सिंध नदी कहते हैं, तो इस रिवर को रोमन लोगों ने इंडस रिवर कहा। ठीक है, और इसके आसपास रहने वाले लोगों को उन्होंने क्या कहा, इंडियन। रिवर को इंडस और लोगों को इंडियन, और इस पूरे इलाके को क्या कहा उन्होंने, इंडिया कहा। तो इस तरीके से जो इंडिया नाम पड़ा हमारे देश का, वो नाम किसने दिया, रोमन्स ने दिया। ठीक, अब आइए बात कर लेते हैं हिंदुस्तान की। जब हमारे देश में अरब और ईरान के लोग आए तो उसी सिंधु रिवर को इन लोगों ने अल हिंद रिवर के नाम से पुकारा, ठीक। और उसमें रहने वाले लोगों को इन्होंने क्या कहा, उसके आसपास के लोगों को इन्होंने हिंदू कहा। और यहां एक और फैक्ट बताना चाहूंगा, जिस हिंदू धर्म को आज हम हिंदू धर्म कहते हैं उसका सबसे पुराना नाम जो है वो है सनातन धर्म, ठीक। हिंदू वर्ड ये अरब और ईरान के लोगों ने दिया, जिससे इस धर्म का नाम क्या हो गया, हिंदू रिलीजन हो गया, ठीक है। और ये जो एरिया था, इस पूरे एरिया को इन लोगों ने क्या कहा, हिंदुस्तान कहा। तो इस तरीके से अरब और ईरान के लोगों के वजह से हमारे देश का नाम हिंदुस्तान पड़ा, ठीक है। और आगे देखेंगे कि जो हिंदू वर्ड है उसी हिंदू वर्ड से हिंदुस्तानी निकला है, यानी ये लोगों के लिए इस्तेमाल होता था। तो जो हिंदुस्तानी लोग थे, आज भी कभी-कभी आप देखते होंगे ये वर्ड इस्तेमाल होता है हिंदुस्तानी, ठीक। तो हमने ये देखा कि एंशिएंट पीरियड में कैसे हमारे देश का नाम पड़ा, फिर रोमन ने क्या नाम दिया और लास्ट में अरब और ईरान के लोगों ने हमारे देश को क्या नाम दिया। बट कानूनी रूप से जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे कंट्री का नाम मेंशन है वो है इंडिया, दैट इज भारत।